Hello friends, welcome to export import learning channel. और आज के सेशन में हम समझेंगे what is payment terms in import export. ठीक है, लास्ट सेशन में हमने समझा था व्हाट इज इनकोटर्म्स। ठीक है, इनकोटर्म्स क्या थे? जो गुड्स की मूवमेंट होती है from origin country to destination country, उस गुड्स की मूवमेंट को डिवाइड किया जाता है कि किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ तक है। और यहाँ पे है payment terms. ठीक है, कि पेमेंट जो होगी वो एक्सपोर्टर को कैसे मिलेगी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। जब भी गुड्स का एक्सपोर्ट करते हैं, फर्स्ट हमारा जो प्रायोरिटी होती है कि गुड्स के प्राइजेस को नेगोशिएट किया जाए। ठीक है, उसके बाद एक्सपोर्टर चाहता है कि उसको अच्छा गुड्स प्राइस मिले और इंपोर्टर चाहेगा कि उसको सस्ते में मिले। तो इस चीज के बीच में, दोनों के बीच में जो डिस्कशन होता है, उस डिस्कशन के बेस पे जो निगोशिएट प्राइस होता है वो फिर अप्रूव प्राइस माना जाता है। इसके अलावा दूसरी बात आती है, दूसरी चीज नेगोशिएट negotiation होती है वो होती है इनकोटर्म्स की। इनकोटर्म्स में आपका एक्सपोर्टर को बोलेगा कि आप हम इस कार्गो को हमारे यहाँ से एफओबी उठाओ या एक्सपोर्ट उठाओ, क्योंकि वो चाहेगा एक्सपोर्टर की कम से कम उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और कार्गो यहाँ से चला जाए। लेकिन इंपोर्टर चाहेगा कि उसकी कम से कम रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो वो वो ये सोचेगा कि आप हमारे कार्गो को पोर्ट ऑफ लोडिंग तक पहुंचाओ या पोर्ट ऑफ डिस्चार्ज तक पहुंचाओ या हमारी फैक्ट्री तक पहुंचाओ। तो इस प्रकार से negotiation होती है इनकोटर्म्स में। ठीक है, ये तो हो गई आपकी इनकोटर्म्स की बात। अब हम यहाँ पे बात चल रही है payment terms की। ठीक है, तो payment term negotiation कैसा होता है? ठीक है, payment term negotiation होता है कि एक्सपोर्टर कहेगा कि मुझे एडवांस में पेमेंट दो, लेकिन इंपोर्टर चाहेगा कि मैं एडवांस में क्यों क्यों दूं, क्योंकि कार्गो तो आपका एक महीने या डेढ़ महीने में या पंद्रह दिन में आएगा। तो इस चीज की negotiation होती है, वो कहते हैं इसमें payment terms के अंडर आती है। ठीक है, तो ये negotiation होता कैसे है? ये negotiation हम अपने अपने आप नहीं कर सकते। जो इंटरनेशनल चेंबर ऑफ कॉमर्स ने payment terms बनाई है, हमें उन payment terms को ही फॉलो करना होता है। ठीक है, जैसे कि हमने इनकोटर्म्स में जो इंटरनेशनल चेंबर ऑफ कॉमर्स ने इनकोटर्म्स बनाई, जैसे C I F, F O B, D D P, ex works, C I P, ठीक है, उन्हीं के हिसाब से हमें चलना होता है। In the same way international business में पेमेंट्स लेने के लिए हमें जो इंटरनेशनल चेंबर ऑफ कॉमर्स ने जो payment terms बनाई उनको फॉलो करना होता है। तो क्या है वो payment terms? ठीक है, पढ़ लेते हैं। ठीक है, एडवांस। ठीक है, तो एक आपकी होगी advance payment terms. Advance payment terms में कि जो गुड्स को डिस्पैच करने से पहले ही एक्सपोर्टर के अकाउंट में पेमेंट आ गई, तो हो गई एडवांस। ठीक है, फॉर एग्जांपल इंपोर्टर, कोई इंपोर्टर उसने आपको ऑर्डर दिया, आपने उससे बोल दिया कि I will dispatch the goods in this time, but first make payment to me okay तो वो पेमेंट कर देगा गुड्स के डिस्पैच होने से पहले। तो ये हो गई आपकी एडवांस पेमेंट ठीक है? तो एडवांस की पेमेंट में क्या होगा? एक्सपोर्टर की मोर सिक्योर है एक्सपोर्टर इसमें मोर सिक्योर है, लेकिन इंपोर्टर क्या लेस सिक्योर है, ठीक है? तो रिस्क किसकी है ज़्यादा? इंपोर्टर की एक्सपोर्ट की इसमें कोई रिस्क नहीं है एडवांस पेमेंट में, ठीक है? अब सेकंड बात करते हैं सेकंड टर्म होगी एक्सेप्टेंस ठीक है? एक्सेप्टेंस क्या होगा कि डे डेज़ उसने बता दिया कि मैं इतने दिन में पेमेंट कर दूँगा एक फिक्स टाइम के, ठीक है? जैसे for example payment will be done thirty days after good dispatch और thirty days after BL date और thirty days of the commercial invoice date ठीक है? ये डेज़ नाइन्टी डेज़ हो सकते हैं सिक्सटी डेज़ हो सकते हैं वन ट्वेंटी डेज़ हो सकती हैं, लेकिन ज्यादा वन ट्वेंटी डेज़ से ज्यादा डेज़ नहीं मोस्टली होते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया? इंपोर्टर और एक्सपोर्टर के बीच में एक एक्सेप्टेंस हो गई कि we will make the payment in this time period ठीक है? तो इसको आ, इस टाइम इसके टाइम के हिसाब से इसको एक्सपोर्टर को पेमेंट मिलेगी ठीक है? तो यहाँ पे क्या हो गया? आ, आपको एक टाइम मिल गया ठीक है? फॉर एग्जांपल एक्सपोर्टर ने गुड्स डिस्पैच किए ठीक है? और उसमें लिख दिया कि इनवॉइस में लिख दिया कि payment terms is thirty days after goods dispatch ठीक है? तो ये कमर्शियल इनवॉइस इंपोर्टर के पास जाएगी और इंपोर्टर को पता पड़ेगा कि एक्सपोर्टर ने गुड्स डिस्पैच कर दिए हैं, उसके विद इन थर्टी डेज़ हमें पेमेंट करनी है तो फिर वो इंपोर्टर उस, उस पेमेंट को विद इन थर्टी डेज़ उसको करना होगा, क्योंकि इंटरनेशनल चेंबर ऑफ़ कॉमर्स के जो रूल है वो फॉलो करने होते हैं। ठीक है तो ये आपका एक्सेप्टेंस हो गया। तो इसको बोलते हैं डीए आपने सुना होगा what is DA payment terms तो ये वो डीए है कि इंपोर्टर और एक्सपोर्टर के बीच में एक टाइम डिसाइड किया गया, उस टाइम का एक्सेप्टेंस हुआ है कि इतने दिन में इसको पेमेंट मिल जाएगी after dispatch date after shipment SOB date whatever date they fix उसके within given time period exporter will receive the payment okay तो ये आपका एक्सेप्टेंस हो गया, इसको बोलते हैं डीए डॉक्यूमेंट अगेंस्ट एक्सेप्टेंस अब बात कर लेते हैं डीपी की। ठीक है डीपी डॉक्यूमेंट अगेंस्ट पेमेंट तो यहाँ पे क्या होगा डॉक्यूमेंट अगेंस्ट पेमेंट में आपको डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट पेमेंट करनी होगी, ठीक है? तो यहाँ पे कैसे प्रोसीजर होगा? गुड्स डिस्पैच किए एक्सपोर्टर ने, ठीक है शिपमेंट जहाज़ पे चढ़ी bill of lading invoice packing list CO सब डॉक्यूमेंट सेट बना के बैंक में लगा दिए। अब बैंक क्या करेगी, उन डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट पेमेंट करेगी, ठीक है? क्योंकि डॉक्यूमेंट अगेंस्ट पेमेंट मतलब कि जो प्रूफ ऑफ़ एक्सपोर्ट है उसके डॉक्यूमेंट के बेस पे पेमेंट करना, क्योंकि प्रूफ ऑफ़ एक्सपोर्ट मतलब कि यहाँ से इंडिया से तो कार्गो उसने निकाल दिया, ठीक है, तो उन डॉक्यूमेंट के बेसिस पे इंपोर्टर पेमेंट करेगा। तो ये क्या है, यहाँ पे क्या होगा, शिपमेंट सेल होने के बाद जो सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स एक्सपोर्टर अपनी बैंक में सबमिट करेगा और उसकी खुद की बैंक जब वो डॉक्यूमेंट्स इंपोर्टर के बैंक में जब भेजेगी तो इंपोर्टर को वो डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट पेमेंट करनी होगी। मतलब कि इंपोर्टर जब वो डॉक्यूमेंट्स रिसीव करेगा तो उसको पहले डॉक्यूमेंट लेने से पहले पेमेंट करनी होगी, तभी पेमेंट मिलेगी। तो ये हो गया मतलब डॉक्यूमेंट के रिस्पेक्ट में पेमेंट, ठीक है। तो कभी कहते हैं ना एट साइट, एट साइट का मतलब भी यही होता है कि डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट पेमेंट करना, ठीक है। और यूजांस का मतलब क्या होता है, यूजांस एक्सेप्टेंस की एक फिक्स टाइम आपका हो गया, तो उसको यूजांस और एट साइट का कभी भी आपने सुना होगा, तो ये उनका मतलब यही होता है कि एक्सेप्टेंस मतलब कुछ टाइम का एक्सेप्टेंस कितने दिन में पेमेंट हो जाएगी, और डीपी का मतलब आ, कि डॉक्यूमेंट अगेंस्ट पेमेंट होगी, उसको बोलते हैं एट साइट पेमेंट, ठीक है। अब ये तो हो गई आपकी बात एडवांस एक्सेप्टेंस एंड डीपी। अब एलसी की थोड़ा सा समझ लेते हैं शॉर्ट में। एलसी में क्या होगा, एलसी में जो टर्म एंड कंडीशन लिखी होगी उसके अकॉर्डिंग ही आपको पेमेंट आएगी, ठीक है। तो एलसी में बैंक की जो कंडीशन होती है वो इंपोर्टर के फेवर में होती है, क्योंकि इंपोर्टर एलसी खुलवाता है, ठीक है। इंपोर्ट एलसी किस केस में खुलेगी, जब एक्सपोर्टर और इंपोर्टर के बीच में ज्यादा ट्रस्ट नहीं हो तो एक्सपोर्टर बोलेगा कि आप हमारे नाम से एक एलसी खुलवा दो, मतलब कि आप एक बैंक आपकी गारंटी ले रही है यहाँ पे एलसी का मतलब कि payment will be done in this time, ठीक है। तो उसमें कुछ टर्म एंड कंडीशन होती है। एलसी में यही मेंशन होता है कि पेमेंट जैसे गुड्स आपने डिस्पैच किए उसके इतने दिनों मिल जाएँगे, आपको ये डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करने होंगे, तो ये कंडीशन फुलफिल होती है तो फिर उसको पेमेंट मिल जाती है एलसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये आपका डॉक्यूमेंट्री क्रेडिट है डीप, ठीक है, लेटर ऑफ क्रेडिट, ठीक है। तो जो भी डॉक्यूमेंट एलसी में मेंशन किए गए जैसे इनवॉइस, पैकिंग लिस्ट, बीएल, ये जितने सेट बनाने हैं वो आपको प्रेजेंट करने होंगे, ठीक है। और एलसी में जो जो चीजें लिखी वो फॉलो करना होगा तभी आपको पेमेंट आएगी, और जो टेन्योर एलसी में लिखा उसके अकॉर्डिंग ही पेमेंट आएगी। सो गाइज आज के सेशन में हमने समझने की कोशिश की है कि what are the payment term in the export and import. Okay, so guys thank you for watching the session, have a nice day.